आप लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि ये जो शो हम लोग रिकॉर्ड कर रहे होते हैं तो इसके बिहाइंड द सीन में क्या कुछ चल रहा होता है। ऐसा नहीं है कि हम जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वही सारा कुछ है, बल्कि बिहाइंड द सीन बहुत कुछ चल रहा होता है। तैयारियाँ श्यारियाँ हो रही होती हैं, हमारे जाहिद भाई सेटिंग कर रहे होते हैं, तारिक साहब बिहाइंड द सीन देख रहे होते हैं उसको एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसके साथ साथ जो तलहा हैं हमारे वो ओवरऑल सुपरवाइज़ कर रहे होते हैं कि ये चीज़ माइन्यूट डिटेल्स का ख्याल रखा जाता है, तब जाके हमारे इतने अच्छी प्रोडक्शन लेवल होता है, इतने अच्छे प्रोग्राम्स बनते हैं। तो kudos to this team. It's not just me, मैं तो सिर्फ कैमरे के सामने आता हूँ, ये पूरी टीम की एफर्ट होती है जो कि इतने अच्छे अच्छे शो आपके सामने ISP studio के आते हैं। तो I would like to thank all of you. Waris साहब थैंक यू वेरी मच, जो कि ओवरऑल सुपरवाइज़ कर रहे होते हैं चीज़ों को, और तब जाके ये एक टीम एफर्ट से इतने अच्छे अच्छे शो बनते हैं। Ladies and gentleman, I am Shoaib Hameed Mohal, this is ISP Studio and I welcome you to the weekend show. Pakistan में मौसम लुका छुपी खेल रहा है हमारे साथ, कभी बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है और कभी आ, मौसम बेहतर हो जाता है। जैसे आज करंट रिकॉर्डिंग के टाइम मुल्तान का वेदर बहुत बेहतर है, बहुत अच्छा है, मानसून की बारिशें शुरू हो चुकी हैं और we cherish every single day जिसमें बारिश हो, आंधी हो या फिर थोड़ा सा मौसम बेहतर हो, क्योंकि मुल्तान इज़ वेरी हॉट और ओवरऑल भी Pakistan is a hot region. तो हम इसको चेरिश करते हैं कि ज़रा सा मौसम बेहतर हो जाए, स्पेशली जून जुलाई के महीनों में जो कि सख्त गर्म महीने होते हैं। तो बहुत कुछ चल रहा होता है, गर्मी के साथ साथ बहुत कुछ चल रहा होता है और वो रिपोर्ट करते हैं हम आपको अपने सेगमेंट व्हाट्सअप में। So let's see what's up. सबसे पहले बात करते हैं ट्विटर के एक ट्रेंड की जो कि था रक्से बिस्मिल सीज़न टू। और देख के मुझे हैरत हुई, मुझे एक तो खुशी भी हुई और हैरत भी हुई, क्योंकि I am a very patriotic person. मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि चाहे मैं देखूं या ना देखूं, बिकॉज़ ज़ाहिर सी बात है आप हर चीज़, हर ड्रामा, हर शो नहीं देख सकते हैं जो पाकिस्तान के इतने अच्छे अच्छे चैनल प्रोड्यूस कर रहे हैं और इतने इतना टैलेंट है पाकिस्तान के अंदर। तो मुझे अच्छा लगता है कि जब इस तरह की कोई चीज़ वायरल होती है या फिर उसके बारे में बात की जाती है या मशहूर हो जाती है, because there was a time, हम सबको याद होगा कि हम लोग इंडियन ड्रामास के पीछे, सोप्स के पीछे हम लोग पड़ गए थे और उससे पहले भी पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री ने अपने आप को प्रूव किया। आप एटीज़ के, नाइन्टीज़ के ड्रामास कभी उठा के देख लें तो आपको पता चलेगा कि उस दौर में quality of content, quality of write ups, acting, हमारे एक्टर्स, हालांकि सादगी से सब कुछ होता था, इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं होती थी, इतना ज़्यादा टेक्निकली हम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी हमारी इंडस्ट्री, टेलीविज़न इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ। लेकिन क्या कमाल के ड्रामाज और मूवीज़ की मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि मूवीज़ में हम थोड़े से पीछे रहे हैं इंटरनेशनली अगेन, क्योंकि हमने इनोवेट इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा जल्दी नहीं किया है और डेफिनेटली रिसोर्सेज का भी प्रॉब्लम है, कल्चर का भी प्रॉब्लम है, बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर्स हैं, लेकिन हमारी जो ड्रामा इंडस्ट्री है उसने दुनिया में अपने आप को मनवाया। तो रक्स बिस्मिल एक ड्रामा सीरीज़ जो कि मैंने नहीं देखा, लेकिन it is very popular among youth, आजकल के लोगों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और वो बात करते हैं इसके बारे में। और उसके बारे में बेसिकली ये डिबेट हो रही थी ट्विटर के ऊपर कि इसका सीज़न टू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और मुझे थोड़ा सा थ्रेड्स पढ़ के ये अंदाज़ा हुआ कि ज़्यादातर लोग ये कह रहे थे कि नहीं होना चाहिए, लेकिन ये वो लोग थे जिनको ये बहुत ज़्यादा पसंद था। मज़े की बात ये कि ऐसा नहीं है, ये प्रोडक्शन हाउसेस के लिए भी एक लेसन है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर कोई चीज़ बहुत अच्छी बन गई, मिसाल के तौर पे एक मूवी या ड्रामा बहुत अच्छा बन गया, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपने लाजमी उसका सीक्वल लेके आना है, क्योंकि कभी कभी सीक्वल्स, बल्कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप देखेंगे सीक्वल्स उतने ज़्यादा मज़े के नहीं होते जितना ओरिजिनल पहली जो सीज़न होता है या फिर पहली जो मूवी होती है वो जितनी मज़े की होती है, वो फिर सीक्वल कई दफ़ा उसके मज़े को ख़राब कर देता है। तो बहुत सारे लोगों ने ये लिखा हुआ था कि please do not ruin it, please do not make another season, क्योंकि इसी के बारे में बात चल रही थी कि सीज़न टू बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो आप लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या आप लोगों ने रक्स बिस्मिल देखा है और अगर देखा है तो what do you think कि uh, क्या इसका सीज़न टू आना चाहिए या इसको यहीं पे ख़त्म कर देना चाहिए? Please do let me know in the comment section. In another news, Pakistan Curriculum and Textbook Board ने ऑक्सफोर्ड पब्लिशर्स की एक बुक के ऊपर पाबंदी लगा दी है जिसके अंदर मलाला यूसुफज़ई की तस्वीर और उनकी पर्सनैलिटी के बारे में uh, लिखा हुआ था और most one of the most influentials और इम्पोर्टेंट लोगों के अंदर मलाला यूसुफज़ई को मेंशन किया हुआ था उस बुक के अंदर और पाकिस्तान पीसीटीबी ने इसके ऊपर पाबंदी लगा दी है। इसके ऊपर एक डिबेट है और आप लोगों को पता है कि जो मलाला यूसुफज़ई जो पर्सनैलिटी हैं ये शुरू से ही कंट्रोवर्शियल रही हैं पाकिस्तान के अंदर, बिकॉज़ पाकिस्तान में इनके लिहाज से दो ग्रुप्स बने हुए हैं, जैसा कि बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में डिवाइडेड होते हैं लोग दो ग्रुप्स के अंदर और बड़े एक्सट्रीम लेवल के ऊपर। कुछ लोग कहते हैं कि ये सारा ड्रामा है, ऐसा नहीं है कि ये जो स्टोरी बताई जाती है कि मलाला यूसुफज़ई के साथ ये हुआ उसके बाद जो है ना अमेरिकन गवर्नमेंट उसको ले गई और आज वो कहाँ पहुँच गई, ये सारी एक लिखी हुई स्क्रिप्टेड स्टोरी है। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है, वाकई में ही she was victim और उसके साथ ये जो स्टोरी हुई वाकई उसने बहुत हिम्मत दिखाई और she she was and she is very talented. और बल्कि उसके बाद जब वो अभी ग्रेजुएट हुई हैं उसके बाद की भी जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, जो उनके कमेंट्स हैं, उसके ऊपर भी गाहे बगाहे हम सुनते रहते हैं लोगों के रिव्यूज़, उन रिव्यूज़ के अंदर भी लोग डिवाइडेड होते हैं। तो I am not sure कि आप लोग क्या समझते हैं इसके बारे में, आ, लेकिन for for the time being जो पी सी टी बी है, यानी हमारी जो बॉडी है जो कि करिकुलम को देखती है, उसने ये बुक को बैन कर दिया। लेकिन सिंस बात हो रही है करिकुलम की, मैं साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रेस करना चाहता हूँ यहाँ पे।
जो कि बहुत अरसे से मेरे जहन में था और मेरी यही सोच थी कि कभी मैं किसी प्लेटफॉर्म पे जब गया तो I would definitely raise this point. और वो पॉइंट क्या है कि अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ हमारा जो करिकुलम है उसको सालों बल्कि दहाइयों से अपडेट नहीं किया जाता। मैं आज की बात नहीं कर रहा, कुछ चंद चैप्टर को अपडेट करने की बात नहीं कर रहा, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ कि आप देखें कि दुनिया में कितनी तेज़ी से तरक्की हो रही है, ठीक है, चाहे वो लिटरेचर हो, चाहे वो साइंस, मोस्ट इंपॉर्टेंटली साइंस के अंदर, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो बायोटेक्नोलॉजी हो, चाहे वो कंप्यूटर साइंस हो, लेकिन हमारा जो करिकुलम है वो बहुत ज़्यादा पुराना होता है, स्पेशली जो कि गवर्नमेंट ऑफ Pakistan की तरफ से आता है। क्या ऐसा नहीं है पॉसिबल कि Pakistan के इस ये जो बॉडी है हमारी, ये कंटिन्यूस हर साल करिकुलम को अपडेट करते रहें? क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है? मेरे ख्याल में आज के दौर में we are living in an information age and it is very easy to do that अगर वो लोग जो पोजीशंस पर हैं अपना काम करें। जब इतने ग्राउंड लेवल के ऊपर बैठ के, I am a teacher और मुझे अंदाज़ा है कि कितना आउटडेटेड कंटेंट पढ़ाया जाता है यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी, और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर फिर हालात बेहतर हैं क्योंकि अगेन हम पाकिस्तानी बुक्स यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम यूज़ करते हैं इंटरनेशनल बुक्स, जिसकी वजह से हमारा वो नए एडिशंस आते रहते हैं और जो नॉलेज है वो किसी हद तक अपडेटेड रहता है। लेकिन अगर देखा जाए स्कूल्स के अंदर, जैसे कि I work with British Council, और उसके अंदर हम स्कूल्स के अंदर जाते हैं और टीचर्स को देखते हैं और उनको ट्रेन करते हैं, और जब करिकुलम को देखते हैं तो सालों से करिकुलम अपडेट नहीं हुआ हुआ है। Recently this government has taken initiatives in many regards regarding updating the curriculum, और मैंने बात भी की थी कि उसके अंदर uh, कुरान को ऐड किया जा रहा है, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू को ऐड किया जा रहा है, विच इज़ वेरी गुड। लेकिन आई एम टॉकिंग अबाउट कि जब दुनिया इतनी तेज़ी से तरक्की कर रही है तो हमारा करिकुलम इतना पीछे क्यों है, हमारा जो बच्चा है वो आउटडेटेड क्यों है। uh, बल्कि कभी कभी मैं तो सोचता हूँ कि अलॉन्ग विद द फिक्स्ड ये जो करिकुलम होता है, uh, हमें इसके साथ साथ बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज़ में uh, लाजमी कर देना चाहिए, इस तरह की एक्टिविटीज़ कि वो रिसर्च करें, रिसर्च करें हर टॉपिक के बारे में कि अगर हम मिसाल के तौर पे हम गैलेक्सी के बारे में पढ़ रहे हैं या अपने इस प्लैनेट प्लैनेट्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये नहीं है कि जो टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है वहाँ तक कन्फाइंड नहीं होना चाहिए। बच्चों को हम इंकरेज करें कि आप जाएं और रिसर्च करके आएँ कि आज आज तारीख तक क्या क्या डिस्कवरीज हुई हैं, ठीक है, क्योंकि इसी तरीके से हर फील्ड में कुछ फील्ड्स ऐसी हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा, जैसे फ़िलासफ़ी है, उसमें बहुत ज़्यादा अपडेट नहीं होती है, आ, उसको हम उसी तरीके से पढ़ा सकते हैं हिस्ट्री में और ये सारी चीज़ें। लेकिन आ, जो हमारे साइंस के सब्जेक्ट्स हैं स्पेशली, और इवन के लिटरेचर में भी इतनी ज़्यादा एडिशंस हुए हैं, there is so much to read, there is so much to teach. तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है इन इदारों से और गवर्नमेंट ऑफ Pakistan से कि कीप द करिकुलम अपडेटेड। ये जो मलाला यूसुफज़ई की पिक्चर हटाना या फिर उसका वो हटाना, ये आप लोगों का एक इकदाम हो सकता है। I appreciate that कि आप लोग चीज़ों को देख रहे हैं।
तो मुझे नहीं पता आप लोगों का क्या इस बारे में कमेंट्स हैं। आप चाहते हैं कि उनकी पिक्चर होनी <laughs> चाहिए क्योंकि Pakistan is divided in terms of their opinion. लेकिन uh, हमें इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा आंख रखनी चाहिए और curriculum is very important. Education depend कर रही है करिकुलम के ऊपर। अगर हमारा करिकुलम आउटडेटेड है तो हमारी एजुकेशन आउटडेटेड है। अगर एजुकेशन आउटडेटेड है तो आपका बच्चा, स्टूडेंट, जो यूथ आपकी बन रही है जिसने Pakistan को बनाना है, वो आउटडेटेड है, वो कम्पीट नहीं कर सकेगा दूसरी दुनिया के दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर, ठीक है। तो ये जो एक तो टीचर से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि करिकुलम तक प्लीज़ कन्फाइन ना रखें स्टूडेंट्स को। वो बहुत पीछे दौर चला गया है कि आपने जी किताबों से पढ़ के वही लिखना है पेपर के अंदर। बच्चों को रिसर्च ओरिएंटेड बनाएं, बच्चों को विंग्स दें, उनको सिखाएं कि किस तरीके से उन्होंने नॉलेज को, किस तरीके से उन्होंने बुक्स पढ़नी है, किस तरीके से रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ने हैं और अपने आप को अपडेटेड रखना है। सेनेट की न्यूज़ में सेनेटर शेरी रहमान और मोहतरमा शीरीं मज़ारी ने रिसेंटली एक बिल प्रेजेंट किया सेनेट के अंदर जो कि था criminalising the torture and custodial deaths in Pakistan. इसका क्या मतलब है आसान अल्फाज में कि ऐसे लोग जो कि कस्टडी में होते हैं, चाहे वो अदालत की कस्टडी में हों, चाहे वो पुलिस की कस्टडी में हों या फिर वो प्री ट्रायल के अंदर हों, तो ऐसे लोगों के साथ कभी कभी जो टॉर्चर होता है या फिर इनकी डेथ्स हो जाती हैं, तो इन इदारों से पूछने वाला कौन है, ठीक है। बाहर तो अगर किसी की डेथ हो जाती है, किसी के साथ टॉर्चर किया जाता है, उसके बारे में लॉ है, उसके बारे में लॉ इम्प्लाई भी किया जाता है, सॉरी अप्लाई भी किया जाता है और सज़ा भी दी जाती है, कोशिश की जाती है। लेकिन जब एक क्रिमिनल इन इदारों के पास आ गया तो अगर उसकी वहाँ पे डेथ हो गई तो क्या वो नेचुरल डेथ थी या उसके पीछे कोई रीज़न थी या ज़बरदस्ती करवाया गया, इन सारी चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करना, एक सवालिया निशान, इनसे सवाल करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और यही इस बिल का मकसद था जो कि प्रेजेंट किया गया। और the good news is कि यूनानिमसली सेनेट ने इस बिल को अप्रूव कर दिया कि येस, हम पूछेंगे अगर किसी क्रिमिनल के साथ एक्स्ट्रा, यानी कि एक तो उसकी पनिशमेंट होती है, लेकिन अगर उसके साथ एक्स्ट्रा टॉर्चर किया गया उसको या फिर खुदा ना खास्ता उसकी डेथ होगी वहाँ पे, तो पूछा जाएगा, आ, सवाल पूछा जाएगा कि ये क्यों हुआ और कैसे हुआ, उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। And I think that is something very good. लेकिन जब ये बिल पास हुआ तो social media, again social media is everywhere, जब भी कोई चीज़ होती है उसका एक रिएक्शन होता है uh, जो कि पाकिस्तानी अवाम देती है सोशल मीडिया के ऊपर। और वो ये uh, वहाँ पे कुछ लोगों का कंसर्न था कि ये बिल तो बहुत जल्दी से पास हो गया, उन्होंने प्रेजेंट किया और पास हो गया, लेकिन uh, कुछ दिनों पहले एक और बिल प्रेजेंट किया गया uh, जो कि domestic violence prevention and protection bill 2021 पेश किया गया और that had some controversy about it.
वो इतना ईजी और स्मूथ नहीं गया। ऐसा नहीं हुआ कि वो प्रेजेंट किया और वो अप्रूव हो गया या फिर वो पास हो गया। उसके बारे में जो बाबर अवान साहब हैं उन्होंने कहा कि इसको बिल्कुल हमें हमारी जो इस्लामिक काउंसिल है उसके पास आप इसको भेजें क्योंकि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। और वो प्रॉब्लम्स क्या थे कि कुछ डेफिनेशंस, क्योंकि बिल के अंदर बहुत क्लियरली चीज़ें मेंशन की हुई होती हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू फ्यू पीपल वो ये कह रहे थे कि इस्लाम के मुताबिक डेफिनेशंस नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर वायलेंस है या टॉर्चर है, उसकी क्या डेफिनेशन है, domestic violence की बात करें उसकी क्या डेफिनेशन है, मैं मिसाल दे रहा हूँ आप लोगों को। तो इन इन डेफिनेशंस में कुछ प्रॉब्लम्स थे कि ये अलाइन नहीं हो रही थी इस्लाम के साथ। ऐसे आप लोगों को पता है कि Pakistan is an Islamic जमहूरिया कंट्री और हम कहते हैं कि हम प्रोग्रेसिव या फिर लिबरल हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। Pakistan से आप कभी भी रिलीजन को एटलीस्ट आज के दिन तक आप रिलीजन को एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, उसको अलहदा से Pakistan को रिलीजन के अलावा नहीं देख सकते हैं आप। और इसी तरीके से जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं इस्लाम के, उनको आप बिल्कुल अलहदा नहीं कर सकते गवर्नमेंट ऑफ Pakistan से, क्योंकि Pakistan बना ही इस्लाम के नाम पर। तो इसीलिए जब domestic violence की बात हुई तो ये कहा गया कि आप उसको इस्लामिक काउंसिल के पास भेजें ताकि वो इसको रिव्यू करें और उसके बाद हम इसको देखेंगे। अगेन इंटरनेट is divided. कुछ लोगों का कहना था कि ये बिल तो फ़ौरन पास हो जाना चाहिए था, domestic violence बहुत बुरी चीज़ है, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसा नहीं है कि इसको अनट्रीटेड नहीं छोड़ना चाहिए domestic violence को, क्योंकि हमारे पास बहुत बहुत ज़्यादतियों के केस आते हैं, बहुत ज़्यादा ज़्यादती की जाती है, घरों के अंदर वायलेंस किया जाता है, क्योंकि वी वी बेसिकली हमारा जो कंट्री है, हम बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता कंट्री नहीं है। हम तरक्की पजीर ज़रूर हैं लेकिन तरक्की याफ्ता कंट्री नहीं है। तो हमारे घरों में एक इकनॉमिक्स जो है, जो पैसा है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और हमारे यहाँ ज़्यादातर पैसा मर्द कमाता है। जब पैसा मर्द कमाता है तो उसकी हुकूमत होती है, जब उसकी हुकूमत होती है तो वो सही चीज़ें भी करता है लेकिन वो गलत चीज़ें भी कर सकता है, ज़्यादती भी कर सकता है। ठीक है, अब मैं ये नहीं कन्फाइन नहीं कर रहा हूँ domestic violence को सिर्फ आ, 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 मर्दों की हद तक, औरतें भी करती हैं, उसकी परसेंटेज कम है। आ, इसके अलावा बड़े बूढ़ों के साथ भी वायलेंस हो सकता है, हरासमेंट हो सकती है, उनके साथ ज़्यादती हो सकती है। तो बेसिकली ये जो बिल था ये ओवरऑल वायलेंस को, डोमेस्टिक घर के अंदर होने वाली ज़्यादती और जुल्म के बारे में था, लेकिन डेफिनेटली उसके बारे में कहा जा रहा है कि इसको रिव्यू कराना चाहिए इस्लामिक काउंसिल से और उसके बाद हम इसको अप्रूव करेंगे या पास करेंगे। Do let me know what you think about this particular thing. And weekend show हो, व्हाट्सअप हो और टिकटॉक की बात ना हो, ये हो नहीं सकता। <laughs> Not that I you know I am a big fan of TikTok, but TikTok खुद से कंट्रोवर्सी में रहती है। जो ऐप है बेसिकली शुरू से कभी ये बैन हो जाती है किसी कंट्री में, कभी अनबैन हो जाती है, कभी इसके फीचर्स के ऊपर प्रॉब्लम आता है, कभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में इसका इशू आता है। आपको पता है कि मैंने आपसे शेयर किया था कि इस इस टाइम दुनिया में सबसे ज़्यादा जो डाटा कलेक्ट कर रही है ऐप, सोशल मीडिया ऐप्स के अंदर वो टिकटॉक है। ठीक है, चाहे वो आपकी लोकेशन हो, चाहे वो आपकी आवाज़ हो, चाहे वो आपकी चॉइसेस हों, चाहे वो आपके बिहेवियर्स हों, आपकी वीडियोस, आपकी शक्ल, everything TikTok is collecting a lot of data. लेकिन इस वक्त जो टिकटॉक थोड़े से नज़र में आई है या कंट्रोवर्सी का हिस्सा बनी है, वो इसलिए नहीं आई है कि वो डाटा कलेक्ट कर रही है, बल्कि वो इसलिए आई है कि TikTok might be allegedly racist app. क्योंकि रिसेंटली कुछ लोगों ने रिपोर्ट किया कि जब हम कैप्शंस के अंदर उसके लिखते हैं कि ब्लैक लाइव्स मैटर हैशटैग देते हैं या फिर लिखते हैं, तो टिकटॉक उस वीडियो को और उस डिस्क्रिप्शन को डिलीट कर रहा है, एक्सेप्ट नहीं कर रहा। ऑन the other hand अगर uh, कोई और डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो वो एक्सेप्ट कर रही है। तो that means कि ऐसा नहीं है कि ये ऐप अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकती है। इसका ये मतलब है कि उसके पीछे कुछ ना कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ हैं, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर उन्होंने कुछ इस तरह सॉफ्टवेयर में फीड किया है कि अगर ये सर्टन चीज़ें कोई लिखे या प्रोपोगेट करना चाहे तो उसको आपने डिलीट कर देना है। और ये कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है। टिकटॉक एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे आ, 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 हमारा जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, हम कुछ कहना चाह रहे हैं, कुछ आइडियोलॉजी अनटिल अनलेस वो किसी को हार्म नहीं कर रही है, ख़तरनाक नहीं है, तो मेरे ख्याल में उसको वहाँ पे अलाउ होना चाहिए। लेकिन सिंस ये जो ऐप्स हैं सारी ये एक जगह से कंट्रोल हो रही होती हैं, ऐसा नहीं है कि ये खुद ही चल रही हैं, तो डेफिनेटली पीछे पॉलिसीज़ बनती हैं। और अगर टिकटॉक रेसिज्म को इनकरेज कर रहा है और उसके जो रेसिज्म के एंटी रेसिज्म के जो कैंपेन्स हैं उनको रिजेक्ट या डिलीट कर रहा है, तो that means there is a serious problem going on in the headquarters of TikTok और उनको ख्याल करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि चीज़ें अननोटिस जाती हैं, चीज़ें नोटिस होती हैं और they can literally affect their you know millions and billions of dollars business. तो इन लोगों को इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए। इन अदर स्पोर्ट्स न्यूज़, आप सब लोगों को पता होगा कि यूरो चैम्पियनशिप 2020 में जो कप है वो होम टू रोम चला गया। ये जो स्टेटमेंट है ये तो एक ब्रांड और टैगलाइन बन चुकी है अब, और hashtag was popular on Twitter, on Instagram, on TikTok, everywhere home to Rome. और ये बड़ी अनफॉर्चुनेट सी सिचुएशन है, although I don't follow sports that much, लेकिन मुझे इतना ज़रूर पता है कि uh, कितने अरसे से uh, ये इंग्लैंड के अंदर हो रहा है, होम ग्राउंड के ऊपर हो रहा है, लेकिन uh, जो इंग्लैंड की टीम है वो इसको विन नहीं कर सकी है। और लेकिन पचास सालों में मेरे ख्याल में, पचास साल से भी ज़ायद, 1950 से मेरे ख्याल में, correct me if I am wrong, I am really sorry, I am not a very big sports person, but 1950 से लेके अब तक पहली दफ़ा सेमीफाइनल में इंग्लैंड गया, जो कि एक बड़ी बात है और अप्रिशिएट करना चाहिए इतना। लेकिन स्टिल जो फाइनल है वो नहीं जीत सके यूके की टीम, इंग्लैंड की टीम, और जो कप है वो इटली के हिस्से में चला गया। And that was the reason that this hashtag, this tagline was so popular in the internet, that home to Rome. And that is sad, but ऐसे ही होता है खेलों में। uh, लेकिन I wish के नेक्स्ट जो चैम्पियनशिप हो uh, उसके लिए I will be rooting for UK एक कप तो वो घर ले आए। Last but not the least मैं टेक्नोलॉजी की दुनिया से एक बहुत बड़ा कंसर्न आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था और वो ये कि जैसे जैसे हम लोग टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट देखते जा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है लेकिन हम एक चीज़ को बहुत ज़्यादा अवॉइड कर देते हैं और वो है हमारी प्राइवेसी। जैसे जैसे दुनिया तरक्की करती जा रही है, अगर हम पुराने तकरीबन 20 साल पहले चले जाएं तो हम देखते हैं कि ना तो कोई हमारी लोकेशन को ट्रैक कर रहा था, ना तो हमारी तस्वीरें अपने पास कोई सेव कर रहा था। तस्वीरें अपने पास सेव करने का मुराद है कि जो आपकी गैलरी के अंदर जितने भी इमेजेस हैं, आपका जो भी फ़ोन है, स्मार्टफोन अगर है वो, और उसके ऊपर अगर इंटरनेट चलता है तो आपकी ये पूरी गैलरी की तस्वीरें कहीं ना कहीं सेव हैं। अब आप कहेंगे कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, मैं तो कभी किसी को फ़ोन भी नहीं देता, मुझे तो डर ही सबसे बड़ा ये होता है कि मेरा फ़ोन कहीं चोरी हो गया तो चलो फ़ोन तो चोरी हो गया, लेकिन मेरी उसके अंदर जी पिक्चर्स हैं, फैमिली की पिक्चर्स हैं और प्राइवेट हमारी ये पिक्चर्स होती हैं। लेकिन आपकी ये पिक्चर्स जैसे ही फ़ोन में होती हैं, जैसे ही आपने फेसबुक इंस्टॉल किया और उसको इजाज़त दी अपनी गैलरी के अंदर घुसने की, that means कि आपकी सारी गैलरी की पिक्चर्स फेसबुक के हेडक्वार्टर्स के पास पड़ी हुई हैं। इसी तरीके से इंस्टाग्राम है, टिकटॉक है, जितनी भी सोशल मीडिया ऐप्स हम यूज़ करते हैं, और इसके अलावा कोई छोटी छोटी ऐप्स भी हैं, वो आपसे पूछती हैं please allow the access to gallery. तो uh, सारी ये the point is कि अगर 20 साल पहले चले जाएं तो हमारा मेरी पर्सनैलिटी, मेरी आइडेंटिटी बहुत ज़्यादा एक्सपोज नहीं थी। एक तो वैसे ही सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिकली, और वैसे भी किसी कंपनी के पास मेरा इतना ज़्यादा डाटा नहीं था, और वो कंपनी भी वो कंपनी जो कि मेरे कंट्री की नहीं है। इसका ये मतलब है कि चलो मेरी गवर्नमेंट के पास मेरी इन्फॉर्मेशन हो, ये तो एक बात समझ में आती है, because एक सिस्टम चलना होता है, आईडी कार्ड का सिस्टम होता है, उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है। Government has all the right to have my information to some extent, of course वहाँ भी कुछ प्राइवेसी लिमिटेशंस होती हैं, लेकिन uh, किसी दूसरी कंट्री के पास मेरा इत, इस हद तक डाटा है कि उसको ये पता है कि ये एक वीक के अंदर घर से कितनी दफ़ा निकलता है और कहाँ कहाँ जाता है, एक वीक के अंदर ये खाना बाहर कितनी दफ़ा खाता है, एक वीक के अंदर इसकी नींद पूरी हुई है कि नहीं हुई है, कितने बजे ये सोता है, कितने बजे ये उठता है। ये सारी जो हमारी स्मार्ट डिवाइसेस हैं हमारे पूरे लाइफस्टाइल को ये बेसिकली मॉनिटर कर रही होती हैं। And it is so scary कि मिसाल के तौर पे आप घर नहीं हैं तो आप किसी को नहीं बताते कि मेरा घर अकेला है, लेकिन आपकी डिवाइसेस को पता होता है कि आप इस टाइम घर नहीं हैं, ठीक है, आपकी लोकेशन का पता होता है, आपकी डिवाइसेस को ये पता होता है कि साल में आप हुंजा कितनी दफ़ा जाते हैं <laughs> कितने सालों में हुंजा कितनी दफ़ा जाते हैं, ये भी आपकी डिवाइसेस को पता होता है। तो this is scary. मेरा कहने का मकसद ये है कि uh, मैं अपने इस प्लेटफॉर्म को हमेशा यूज़ करता हूँ इस चीज़ की अवेयरनेस के लिए कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि how much vulnerable you are by using these apps. आपने उसको रोकना है या नहीं रोकना, ये आप लोगों के हाथ में है भी और नहीं भी है भी। इसलिए कह रहा हूँ कि आप मोबाइल फेंक दें, आप स्मार्टफोन यूज़ ना करें, आप बटनों वाला फ़ोन यूज़ करें, या फिर आप ये ऐप्स इंस्टॉल ना करें अपने फ़ोन के ऊपर। इस तरीके से आपके हाथ में है। लेकिन कैसे आपके हाथ में नहीं है वो ये कि आप सर्वाइव नहीं कर सकते आजकल की दुनिया में, ठीक है। तो अगर आपके पास मिसाल के तौर पे आप फेसबुक नहीं यूज़ करते तो लोग कहते क्या मतलब है, क्या मतलब है आपका कि आप फेसबुक यूज़ नहीं कर रहे हैं, ठीक है यार तुम इंस्टाग्राम स्टोरीज नहीं यूज़ करते, स्नैपचैट पे स्ट्रीक नहीं भेजते, यार तुम किस तरह के कौन सी सदी में रह रहे हो, ठीक है। सोशल प्रेशर की वजह से हम लोग ये ऐप्स यूज़ करते हैं। और on the other hand for businesses इन लोगों ने हमारे लिए इस तरीके से ये टूल्स बनाए कि हमें इनका आदी डाल दिया। आ, आज कोई बिजनेस अगर हम चलाना चाहते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम इंस्टाग्राम पेज के बगैर उसको चलाएं या फिर हम उसको फेसबुक का कोई बिजनेस पेज ना बनाएं। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हम कोई बिजनेस इसके सोशल मीडिया के बगैर रन कर सकते हैं। तो जी आपके हाथ में है भी, लेकिन आपके हाथ में नहीं भी है। लेकिन आप लोगों को ये अंदाज़ा ज़रूर होना चाहिए कि आपकी कितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन शेयर हो रही है। अब मिसाल के तौर पे अगर आप चाहते हैं कि आपकी डिवाइस को ना पता चले कि आप इस टाइम ट्रैवल कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको अपना या तो इंटरनेट बंद करना पड़ेगा या फिर मज़ीद सेटिंग्स में डेप्थ में जाके आपको देखना पड़ेगा कि अच्छा जी लोकेशन मैं ऑफ़ कर दूं। आपने जैसी लोकेशन ऑफ़ की, लेकिन आपको ये भूल गया कि स्नैपचैट के अंदर आपने लोकेशन ऑफ नहीं की है अपनी। स्नैपचैट का तो आपने इजाज़त दी हुई है अपने आप को जो है ना आपका पीछा करने की। और इसी तरीके से कौन कौन सी ऐप से आप अपने आप को ऑफ करेंगे। लेकिन जब आप कॉन्शियस होते हैं इन चीज़ों के बारे में, अगर आपको लगता है कि नहीं I I should have a private life और जो कंपनीज़ हैं जो कि इंटरनेशनल कंपनीज़ हैं वो मेरा डाटा ना लें, उनको ना पता चले कि मैं लाहौर जा रहा हूँ या हुंजा जा रहा हूँ, तो फिर definitely you have to take certain steps और आप ये कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते, लेकिन it is very difficult in these times to live without these devices and live without these social media networks, चाहे वो व्हाट्सएप हो, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, कोई भी हो। तो uh, मुझे जो कंसर्न है वो ये है फ्यूचर का, कि फ्यूचर के अंदर, इसके अलावा एक और चीज़ मेंशन करना चाहता हूँ कि कैमराज हर तरफ हैं जो कि सिक्योरिटी की पर्पसेस की तरफ की वजह से होते हैं। जो दूसरे कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ये चीज़ सर्वेलेंस ज़्यादा है। कुछ ऐसे कंट्रीज़ भी हैं जहाँ पे कोई ऐसा कोना नहीं है जहाँ पे वो आपको देख ना रहे हो, ठीक है। और अगर वो नहीं भी देख रहे तो इंसान को डर होता है कि यार यहाँ भी कैमरा हो सकता है। लेकिन ये एक प्राइवेसी का बहुत बड़ा कंसर्न है कि मुझे हर जगह पे देखा जा रहा है, सर्वेलेंस हो रही है मेरी हर जगह पे। आ, आ, मतलब कई दफ़ा आप नहीं चाह रहे होते कि आपको इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाए, लेकिन सिक्योरिटी पर्पसेस की वजह से आपकी सर्वेलेंस हो रही है। और अब Pakistan के अंदर भी आहिस्ता आहिस्ता आप देख लें, बहुत सारे बड़े बड़े शहरों में, लाहौर में, इस्लामाबाद में सर्वेलेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई है। इसी तरीके से ट्रिकल डाउन करती है, छोटे शहरों में भी आ जाएगी। तो कंसर्न फ्यूचर के अंदर ये है कि how much I want to be recorded by somebody else, how much I want to share my life with somebody else. मैं अगर कुछ कर रहा हूँ, मैं वो कितना शेयर करना, एक तो शेयर मैं कर रहा हूँ ना तस्वीरों से, फोटो से, एक है जो कंपनी मुझे ओवरऑल सर्वेलेंस कर रही है मेरी, ठीक है। मेरी ये डिवाइसेस इस टाइम अगर मैं कुछ बोल रहा हूँ, अगर इस डिवाइस के अंदर इंटरनेट ऑन है तो इसका ये मतलब है कि इस टाइम ये डिवाइस मुझे सुन रही है, because मैंने इसको अलाउ किया है कि जब मैं फेसबुक यूज़ कर रहा था या जब मैं स्टोरी बना रहा था इंस्टाग्राम के ऊपर, मैंने ही अलाउ किया है कि माइक को एक्सेस दिया है कि you can record मी और you can you know listen to me. तो इसका ये मतलब नहीं है कि जब हम यूज़ करते हैं तब ये हमें सुनते हैं। इसका ये मतलब है कि अब इस टाइम जब मैं यूज़ नहीं कर रहा ऐप, बैकग्राउंड के अंदर that app can listen to me. That is the reason कि जब आप किसी भी चीज़ के बारे में अपने दोस्तों से बात करते हैं कि मिसाल के तौर पे आपने किसी फोटोग्राफी फोटोग्राफी के बारे में बात की है या आपने कैमरों के बारे में बात की है, तो थोड़ी देर बाद आपको इंस्टाग्राम के ऊपर एड्स आना शुरू हो जाएंगे कैमरों के बारे में। अब आपने टाइप नहीं किया, फ़ोन के अंदर इनपुट कहाँ से जा रहा है? आपकी आवाज़ से। फ़ोन के अंदर एक इनपुट की टाइप है कि आप टाइप करें, ठीक है, आप लिखें, सर्च करें तो फ़ोन को पता चल जाएगा। एक है रिकॉर्ड करें, एक है पिक्चर खींचें, और एक इनपुट है कि आप बोल रहे हैं और वो आपको सुन रहा है। तो ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। ये तो आज की हम बात करें 2021 की, लेकिन आगे जाके क्या हालात होंगे we never know. तो हमें क्या करना चाहिए, हमें इस चीज़ के बारे में एक तो अवेयरनेस होनी चाहिए, हम सब लोगों को पता होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं। इसलिए मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। मुझे भी जब पता चला था मैं बड़ा हैरान हुआ था कि यार इस टाइम फ़ोन मेरा पड़ा मुझे सुन रहा है और वो उसके मुताबिक एल्गोरिदम को बता रहा है कि Shoaib is talking about this thing, so you should show these ads जब वो शोएब इंस्टाग्राम यूज़ कर रहा है। तो this is very surprising and this is very dangerous as well. तो एक तो हमें अवेयरनेस होनी चाहिए और दूसरा definitely we can raise our voice और हम प्रेशर पुट कर सकते हैं इन टेक्नोलॉजी कंपनीज़ के ऊपर कि आप हमारी प्राइवेसी का थोड़ा सा ख्याल रखें, आप थोड़ा से दूर दूर रहें हमसे, क्योंकि मैं तो बड़ा प्राइवेट इंसान हूँ, मैं तो अपनी बातें अपने बेस्ट फ्रेंड्स को नहीं बताता और तुम फ़ोन होके सारा कुछ सुन रहे हो, अमेरिका के अंदर बैठे कोई मेरी बातें सुन रहा है, तो I do not want that. Okay, stay away social media from me. Ladies and gentleman, इसके साथ साथ चलते हैं हम अपने एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जो कि है a better life. A better life में हम बात करते हैं अपनी ज़िंदगी की उलझनों के बारे में, कुछ लोग जहाँ पे स्टक होते हैं और उसके बारे में हम बात करते हैं कि किस तरीके से हम उन चीज़ों में निकल सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, कहीं ना जाइएगा। Let's take a break और ब्रेक के बाद हम आएंगे बेटर लाइफ के साथ। Welcome back after the break, my favourite segment a better life. कभी आप लोगों ने सोचा है कि uh, मैं अपने इस सेगमेंट का नाम अ परफेक्ट लाइफ भी तो लिख सकता था, लेकिन मैंने इसको अ बेटर लाइफ लिखा। उसकी रीज़न ये है कि perfect life does not exist. ना तो परफेक्ट ह्यूमन बींग्स एग्जिस्ट करते हैं इस पूरी दुनिया में। इस दुनिया में तकरीबन सात अरब से भी ज़्यादा आबादी होगी, ये तो एक रैंडम फिगर है ना, सात अरब, उससे भी ज़्यादा आबादी होगी, और इतने सारे लोग, उनमें एक भी हमारे सामने एग्जाम्पल नहीं है कि यार जो परफेक्ट बंदा या बंदी है वो इस तरह का होता है, आपने इस तरह का बनना है। कहीं भी एग्जाम्पल नहीं है, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं। तो that means कि एग्जिस्ट करती, परफेक्शन हम इंसानों में, आम इंसानों में एग्जिस्ट करती ही नहीं है। तो सबसे पहली तो बात एक लोड ऑफ ये हुआ हमारे ऊपर कि हम बेहतर तो हो सकते हैं लेकिन हम परफेक्ट नहीं हो सकते।
मेरे लिए तो ये बड़ी मज़े की बात है कि I do not have to be perfect, यानी कि मुझे सिर्फ बेहतर होना है। मैं अपनी आदतों को, अपने बिहेवियर्स को, अपनी सोच को बेहतर कर सकता हूँ, लेकिन परफेक्शन नहीं है। तो मेरे ऊपर से वो जो एक बर्डन है being a perfect person, being a perfect son, being a perfect daughter, being a perfect employee, वो प्रेशर नहीं है, क्योंकि nobody is a perfect daughter, perfect son, perfect brother, perfect husband और वाइफ, परफेक्ट एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर, कुछ भी परफेक्ट नहीं है। तो सबसे पहले तो ये बात ज़हन में, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो गलतियां कर रहे हैं या किसी के साथ अगर ज़्यादती कर रहे हैं या आपकी वजह से आ, किसी की ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा हो रही हैं, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप कहें जी मैं तो परफेक्ट ही नहीं हूँ तो मैं तो ऐसे करूँगा। ऐसा हरगिज़ नहीं है। आ, हम इंसान अशरफ़ुल मखलूक़ात हैं और हम अशरफ़ुल मखलूक़ात किसी वजह से हैं। वो क्यों? क्योंकि हम आ, तीन चीज़ों से मिलके बने हुए हैं, ठीक है। आज का हमारा जो मेजर मैसेज है, आपके पर्सपेक्टिव को जो चेंज कर देगा, वो ये है कि एक इंसान तीन चीज़ों से मिलके बना होता है। सबसे पहली चीज़ क्या? उसके जीन्स। ये वाली जीन्स नहीं जो मैंने पहनी हुई है, उसके जेनेटिक्स, जो कि उसको अपने पेरेंट्स से या फोर फादर से आते हैं। अब मेरे पेरेंट्स या फिर फोर फादर्स के अंदर जो कुछ आदात थी या जो उनका बिहेवियर था, जो उनका बर्ताव था, जो चीज़ें थीं, वो कुछ ना कुछ मेरे अंदर ट्रांसफ़र हो गई, ठीक है। अब ये वो चीज़ है कि जो मेरे कंट्रोल में नहीं है, मुझे तो जीन्स में मिली है। मिसाल के तौर पे आ, वैसे तो हर कोई ये कहता है कि मुझे गुस्सा बड़ा आता है, लेकिन कुछ लोगों को गुस्सा वो जल्दी टेम्पर लूज़ कर जाते हैं, तो हो सकता है उनको ये चीज़ जेनेटिकली मिली हो, ठीक है। और इसी तरीके से जो दूसरी चीज़ है वो ये कि आप अपने एनवायरनमेंट, जो दूसरी चीज़ इंसान को बनाती है, पहली जीन्स, दूसरी एनवायरनमेंट। अब एनवायरनमेंट क्या होता है? घर का एनवायरनमेंट, आपके घर का कल्चर कैसा है, आपके घर का बैकग्राउंड कैसा है, आपके घर में किस तरीके से तरबियत की जाती है, नहीं की जाती है, आपको कौन कौन सी चीज़ें बताई जाती हैं, नहीं बताई जाती हैं, आपके घर में लड़ाई झगड़े होते हैं या नहीं होते, ठीक है, आपके घर में पोलाइट बोला जाता है, बहुत ज़्यादा शाउट किया जाता है, ज़ोर से बोला जाता है, बहस मुबासा ज़्यादा होता है, माँ बाप की पेरेंट्स के आपस में बन रही है या नहीं बन रही है, ये सारी चीज़ें। सबसे पहले घर का माहौल, घर का माहौल, इन्वायरमेंट किस तरह से है, ये डिफाइन करेगा जब आप बड़े होंगे आपकी पर्सनैलिटी को। इन सारी चीज़ों की आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर असर होता है, अफेक्ट करती हैं इस चीज़ें आपको, ठीक है। तो यानी इसका ये मतलब हुआ कि आप इस टाइम सर्टन सिचुएशन में अगर कुछ बिहेव करते हैं, उसका लेना देना हो सकता है कि बचपन में when you were growing up तो आपके घर का माहौल कैसा था, ये उससे लेना देना इसका हो सकता है। क्यों? क्योंकि इंसान तीन चीज़ों से बना है। पहली चीज़ जीन्स, दूसरी उसका एनवायरनमेंट है। एनवायरनमेंट स्टार्ट होता है घर से। तो घर के अंदर बचपन के अंदर specially when you are growing up, तो जो चीज़ें भी हो रही होती हैं वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती हैं, ठीक है। उसके बाद एनवायरनमेंट आता है जब आप स्कूल जाने लगते हैं, ठीक है, आपके दोस्त, स्कूल का कल्चर, आपके टीचर्स, ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। हम सोसाइटी में थोड़ा सा बाहर निकलते हैं, फिर वो सोसाइटी हमारे ऊपर इम्पैक्ट करना शुरू कर देती है। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हमारे ऊपर असरअंदाज होती है, चाहे वो बच्चे हों चाहे वो बड़े हों, वो है मीडिया।
हम किस तरह के मीडिया से एक्सपोज्ड हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, क्या देख रहे हैं, क्या स्क्रॉल कर रहे हैं, इस चीज़ का हमारी पर्सनैलिटीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि be very conscious what whatever content you are consuming ठीक है, आप WEEKEND SHOW देख रहे हैं या फिर आप कुछ और देख रहे हैं, प्रोपेगेंडा या फिर कुछ इस तरह की चीज़ देख रहे हैं कि जो कि आपकी सोच कहीं से कहीं ले जाए, ठीक है, सही और गलत का पता ज़रूर होना चाहिए। तो मीडिया का एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर, और ये इन्वायरमेंट में आता है कि जी इन्वायरमेंट का असर हुआ इस बंदे के ऊपर जिसकी वजह से ये बंदा इस तरह सोचता है। और रिसर्च बताती है कि जैसा आप सोचते हैं देयर आर मोर चांसेस कि आप वैसे ही करते हैं, आप वैसे बिहेव करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप किसी शख्स को बुरा समझते हैं, सोचते हैं कि ये शख्स बुरा है, तो आप उसके साथ बिहेव बहुत अच्छा नहीं करेंगे, आपकी यारी नहीं हो जाएगी उससे। जब आप ये सोचते हैं कि यार ये इंसान बहुत अच्छा है, I love that person, इसकी आदतें बहुत अच्छी हैं, तो फिर आपका जो बिहेवियर होगा वो ये होगा कि यार इसके साथ दोस्ती लगा सकते हैं, या I am comfortable working और talking to that person because I think that this person is a good person. तो एनवायरनमेंट का असर, एनवायरनमेंट के अंदर फैमिली का, आपके दोस्तों का, आपकी सोसाइटी का, आपके कल्चर का, आपके सिटी का, आप जिस सिटी में रहते हैं सिटी का भी एक कल्चर होता है, ठीक है। आ, आ, मैं डीजी खान से हूँ बेसिकली, तो डीजी खान का एक कल्चर है। अभी मैं मुल्तान में शिफ्ट हो गया, मुल्तान का एक कल्चर है, इस्लामाबाद का, लाहौर का, गुजरांवाला, इस्लामाबाद, सारे प्यारे प्यारे शहरों का अपना एक ख़ास कल्चर होता है, उसका आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर असर होता है, ठीक है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो कि आपको एज अ पर्सन डिफाइन कर रही होती हैं, ठीक है। Third, last but not the least, जो तीसरी चीज़ आपको डिफाइन करती है एज अ ह्यूमन बीइंग, वो है आपकी चॉइसेस। यस, योर चॉइसेस। इंसान अशरफुल मखलूक़ात क्यों है पता है आपको? वो इसलिए कि उसके पास चॉइस है, ठीक है। हर चीज़ की चॉइस नहीं है, वो किस घर में पैदा हुआ है, उसके पेरेंट्स कौन है, उसके बहन भाई कौन है, ये उसकी चॉइस नहीं है। लेकिन उसने, जब हम बड़े होते हैं, उसने अपनी ज़िंदगी के साथ करना क्या है, क्या उसको सही और गलत का पता है, मैंने क्या स्टडी करना है, मैंने किस शहर से करना है, ये आप डिसाइड कर सकते हैं, ये आपके समहाउ आपके हाथ में होता है, यू कैन डिसाइड। माँ बाप नहीं मान रहे तो थोड़ा सा जिद कर सकते हैं कि नहीं मुझे ये पढ़ना है, ये करना है, ठीक है। इसी तरीके से मैंने क्या पहनना है, ये यू कैन डिसाइड। मैंने नमाज़ पढ़नी है या नहीं पढ़नी, यू कैन डिसाइड। मैंने किसी के साथ अच्छा बर्ताव करना है या ज़्यादती करनी है किसी के साथ, यू कैन डिसाइड। मैंने किसी से स्माइलिंग फेस के साथ बात करनी है या अपने मुंह पे बारह बजे आके बात करनी है, यू कैन डिसाइड, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप डिसाइड कर सकते हैं, इसीलिए आपकी पूछ भी होगी उन चीज़ों के बारे में। इसलिए हमें अशरफुल मखलूक़ात भी कहा जाता है कि ये जितने भी हम जानवर देखते हैं, प्यारे प्यारे बिल्ली हैं, डॉग्स हैं और बहुत सारे परिंदे हैं, तो ये अशरफुल मखलूक़ात क्यों नहीं है? इतने प्यारे हैं, इनके पूरा सिस्टम है इनका, लेकिन ये अशरफुल मखलूक़ात इसलिए नहीं है कि इनके पास चॉइस नहीं दी गई इनको, ठीक है। इनको नहीं कि गलत सही क्या है, इनको एक प्रोग्राम इनके अंदर फीड होता है कि जब ये थोड़े बड़े होंगे तो वो इस तरह से चलेंगे, ये खाएंगे, ये पिएंगे, दैट्स इट, ठीक है। उनके पास ये नहीं है कि मैंने अपनी ज़िंदगी को बेहतर करना है, मैंने ऐसे डिसीजंस लेने हैं जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी बेहतर हो जाए। तो ये बड़ी मज़े की बात है। इंसान तीन चीज़ों से बनता है। सबसे पहले जीन्स, जिसको आप बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर सकते, उसके बाद आपका environment definitely to some extent you can control, और उसके बाद आ, मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से। उसके बाद आ, जो आ, सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती है इंसान को और सबसे ज़्यादा आपके हाथ में होती है वो आपकी चॉइसेस, आपके डिसीजंस होते हैं। तो इसका ये मतलब हुआ कि मैं एक तो सबसे पहली बात कि I don't have to be perfect, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है मेरे अंदर कोई बुरी आदत है या मेरी वजह से कोई हर्ट हो रहा है या अफेक्ट हो रहा है। ऐसा नहीं है कि आप उसको, उस आदत को ख़त्म नहीं कर सकते, ठीक है। जेनेटिकली जो चीज़ें हैं उस चीज़ को भी आप सेटल कर सकते हैं। मैं नहीं कह रहा कि ख़त्म कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपकी बहुत आदत है जी, आप हाइपर हैं बहुत ज़्यादा, उस चीज़ को आप पढ़ के, उस चीज़ को स्टडी करके, थेरेपी लेके, उस चीज़ को कॉन्शियसली सोच के, डिसीजन लेके कि मुझे इस जगह पे मुझे गुस्सा आ रहा है लेकिन मुझे हर जगह पे गुस्सा नहीं करना। कुछ जगह पे आप कर भी लेते हैं, इंसान है, परफेक्ट नहीं है, लेकिन आपको डिसाइड करना है कि आप जेनेटिकली जो आपके अंदर चीज़ें हैं, बुरी चीज़ें, उनको आपने सेटल करना है, ख़त्म नहीं भी होती तो। एनवायरनमेंट से आपने जो नेगेटिव चीज़ें ली हैं, कोई नेगेटिव कल्चर से आप आए हैं या आपके घर में कोई ट्रॉमा था, कोई हादसा था, उन चीज़ों को अगेन उन चीज़ों के ऊपर आपने काम करना है। उन चीज़ों की वजह से आपने लोगों के साथ ज़्यादतियाँ शुरू नहीं कर देनी कि जी मेरे साथ जी बचपन में इस तरीके से मेरे हालात ख़राब थे या फिर जो भी सौ मसले मसाइल होते हैं तो इस वजह से मैं ऐसा हूँ, मैं लोगों के साथ अब ऐसे करूँगा, मैं बदला लूँगा। ये बिल्कुल गलत अप्रोच है, क्योंकि अगर आप बदला लेंगे तो फिर आपके आपको पूछ भी होगी आखिरत में। तो द थिंग इज़ कि आपने आ, जो इन्वायरमेंट ने आपको बनाया है, जो अच्छी चीज़ें हैं वो आपने अपनी पर्सनैलिटी के अंदर रख लेनी है और उसको मज़ीद बेहतर करते जाना है। लेकिन जो चीज़ें नेगेटिव हैं, जो चीज़ें दूसरों को हर्ट कर रही हैं, आपको अपने आप को हर्ट कर रही हैं, उस चीज़ को आपने डिसीजन लेके चेंज करना है। और जो थर्ड चीज़ है कि टेकिंग डिसीजन, एक इंसान क्या है, इंसान नतीजा है अपने फ़ैसलों का, ठीक है। तो जो फ़ैसले हैं ना वो सोच समझ के किया किया करें। मैंने क्या पढ़ना है, मैंने कहाँ पढ़ना है, मैंने कहाँ रहना है, मैंने शादी कहाँ करनी है, मैंने किस तरीके से अपनी सोसाइटी को सर्व करना है, मैंने Pakistan के लिए क्या करना है, मैंने अपने आखिरत के लिए क्या करना है, ठीक है, मैंने दुनिया के लिए क्या करना है, ये सारी चीज़ें हमारे डिसीजंस हैं और ये हमारे हाथ में है। तो अपने जो डिसीजंस हैं वो सोच समझ के लिया करें, क्योंकि एक इंसान नतीजा है अपने फ़ैसलों का। इसी प्यारी सी बात के साथ आई होप कि आप लोगों को आज का शो अच्छा लगा होगा। And thank you very much for always encouraging and thank you very much for always loving the show, not me but the show. मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि शो uh, मैं तो सामने होता हूँ सिर्फ, लेकिन ये बहुत सारे लोगों की मेहनत होती है। And I would love that if you like it, share it and subscribe it and leave your comments about the team as well. साथ साथ में हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीकेंड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।